सुप्रभात। कक्षा तीसरी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ बारह, क, शब्द भंडार, पर्यायवाची शब्द। पाठ बारह, ख, विलोम शब्द। पाठ बारह, ग, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। पाठ बारह, घ, अनेकार्थी शब्द की एक बार फिर से दोहराई करेंगे। पुस्तक का नाम नए गुलमोहर हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक, दोहराई। बच्चों, आज हम कक्षा में पाठ बारह क शब्द भंडार पर्यायवाची शब्द, पाठ बारह ख विलोम शब्द, पाठ बारह ग वाक्यांशों के लिए एक शब्द, पाठ बारह घ अनेकार्थी शब्द की एक बार फिर से दोहराई करेंगे। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले पर्यायवाची शब्द की दोहराई की शुरुआत करते हैं। इस चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए। इस चित्र में तीन बच्चे जो आपस में बातचीत कर रहे हैं, जिसमें एक लड़का दो लड़कियों के साथ खड़ा है। तो लड़के ने उन दोनों लड़कियों को बताया कि मेरी माँ अध्यापिका है, मेरी माँ अध्यापिका है। इसकी बात को सुनकर उसके पास खड़ी लड़की बोली, मेरी मम्मी डॉक्टर है, मेरी मम्मी डॉक्टर है। इस लड़की की बात को सुनने के बाद उसके साथ खड़ी लड़की इशारा करते हुए बोली, वह देखो श्रुति की माताजी आ रही है, वह देखो श्रुति की माताजी आ रही है। आपने तीनों बच्चों की बातचीत पढ़ी। अब उनमें आए रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। हम माँ के लिए मम्मी, माता आदि शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इनके अर्थ समान है।
समान अर्थ वाले शब्द पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। आपने तीनों बच्चों की बातचीत पढ़ी। अब उनमें आए रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। हम माँ के लिए मम्मी, माता आदि शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इनके अर्थ समान है। समान अर्थ वाले शब्द पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहते हैं। नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। नंबर एक, ईश्वर। नंबर दो, मछली। नंबर तीन, सरस्वती। नंबर चार, शिव। नंबर पाँच, जल। नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो चलिए हम जानते हैं कि ईश्वर का पर्यायवाची शब्द क्या है। ईश्वर, प्रभु, भगवान प्रभु, भगवान, मछली, मकर, मीन मकर, मीन, सरस्वती, वाणी, शारदा वाणी, शारदा, शिव, महादेव, शंकर महादेव, शंकर, जल, पानी, नीर पानी, नीर। चलिए एक बार फिर से दोहराते हैं। ईश्वर, प्रभु, भगवान, मछली, मकर, मीन, सरस्वती, वाणी, शारदा, शिव, महादेव, शंकर, जल, पानी, नीर। नंबर छ बेटा। नंबर सात, घर।
नंबर आठ, आग। नंबर नौ, सागर। नंबर दस, रात। नंबर छह, बेटा। तो चलिए बेटा का पर्यायवाची शब्द जानते हैं। बेटा, पुत्र, सुत। पुत्र, सुत। घर, गृह, गे। गृह, घे। आग, अनल, पावक। अनल, पावक। सागर, समुद्र, सिंधु। समुद्र, सिंधु। रात, रात्रि, निशा। रात्रि, निशा। एक बार फिर से दोहराते हैं। नंबर छह, बेटा, पुत्र, सुत। नंबर सात, घर, गृही, गे। नंबर आठ, आग, अनल, पावक। नंबर नौ, सागर, समुद्र, सिंधु। नंबर दस, रात, रात्रि, निशा। इस पाठ से हमने क्या सीखा? हमने सीखा एक जैसा अर्थ बताने वाले कई शब्द होते हैं। नंबर दो, समान अर्थ वाले शब्द पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहलाते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं, पर्यायवाची शब्द से हमने क्या सीखा? इस पाठ से हमने सीखा एक जैसा अर्थ बताने वाले कई शब्द होते हैं। समान अर्थ वाले शब्द पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहलाते हैं। अब हम पाठ बारह ख शब्द भंडार से संबंधित विलोम शब्द की दोहराई का अध्ययन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं। एक दूसरे का विपरीत या उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। इसकी परिभाषा को एक बार फिर से दोहराते हैं। एक दूसरे का विपरीत अर्थात उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। कुछ विलोम शब्द नीचे दिए गए हैं, इन्हें पढ़िए और याद कीजिए। जैसे शब्द विलोम। नंबर एक, नया। नंबर दो, सच। नंबर तीन, गंदा। नंबर चार, मोटा। कुछ विलोम शब्द नीचे दिए गए हैं, इन्हें पढ़िए और याद कीजिए। अब हम जानते हैं कि नया का विलोम शब्द क्या है। नया, पुराना। नया, पुराना। सच, झूठ। सच, झूठ। गंदा, साफ़। गंदा, साफ़। मोटा, पतला। मोटा, पतला। नया, पुराना। सच, झूठ। गंदा, साफ़। मोटा, पतला। शब्द विलोम। नंबर पाँच, बदबू। नंबर छः, हल्का। नंबर सात, आज। नंबर आठ, एक। नंबर नौ, जीत। नंबर पाँच, बदबू। तो चलिए हम जानते हैं कि बदबू का विलोम शब्द क्या है। बदबू, खुशबू। बदबू, खुशबू। हल्का, भारी। हल्का, भारी। आज, कल। आज, कल। एक, अनेक। एक, अनेक। जीत, हार। जीत, हार। चलिए एक बार फिर से दोहराते हैं। बदबू, खुशबू, हल्का, भारी। आज, कल। एक, अनेक। जीत, हार। तो हमने इस पाठ से क्या सीखा? हमने सीखा विपरीत अर्थ वाले शब्द एक दूसरे का उल्टा अर्थ देते हैं। नंबर दो, इन शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। इस पाठ से हमने सीखा विपरीत अर्थ वाले शब्द एक दूसरे का उल्टा अर्थ देते हैं। इन शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। अब हम पाठ बारह ग शब्द भंडार से संबंधित वाक्यांशों के लिए एक शब्द की दोहराई का अध्ययन करेंगे। तो चलिए बच्चों, इसकी शुरुआत करते हैं।
भाषा को सरल, संक्षिप्त और स्पष्ट बनाने के लिए वाक्यांशों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। एक बार फिर से दोहराते हैं, भाषा को सरल, संक्षिप्त और स्पष्ट बनाने के लिए वाक्यांशों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। कुछ वाक्यांश ऐसे होते हैं जिनका अर्थ एक शब्द के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। जैसे, जो सत्य बोलता है वह सत्यवादी कहलाता है। जो बहुत परिश्रम करे वह परिश्रमी कहलाता है। एक बार फिर से दोहराते हैं, कुछ वाक्यांश ऐसे होते हैं जिनका अर्थ एक शब्द के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। जैसे, जो सत्य बोलता है सत्यवादी, जो बहुत परिश्रम करे परिश्रमी। वाक्यांशों के लिए एक शब्द के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इन्हें पढ़िए और याद कीजिए। जैसे वाक्यांश एक शब्द। नंबर एक, जो भारत का रहने वाला हो उसे हम भारतीय कहते हैं। नंबर दो, जो लोहे की वस्तु बनाने का काम करे उसे हम लुहार कहते हैं। वाक्यांश एक शब्द, जो भारत का रहने वाला हो वह भारतीय कहलाता है। नंबर दो, जो लोहे की वस्तुएं बनाने का काम करे उसे हम लुहार कहते हैं। नंबर तीन, जो बहुत परिश्रम करे उसे हम परिश्रमी कहते हैं। नंबर चार, जो पढ़ा लिखा न हो उसे हम अनपढ़ कहते हैं। नंबर पांच, जो कपड़े सिले उसे हम दर्जी कहते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। नंबर तीन, जो बहुत परिश्रम करे परिश्रमी। नंबर चार, जो पढ़ा लिखा न हो अनपढ़। नंबर पांच, जो कपड़े सिले दर्जी।
नंबर छह, जो मांस न खाता हो उसे हम शाकाहारी कहते हैं। नंबर सात, जहाँ इलाज के लिए जाते हैं उस स्थान को हम अस्पताल कहते हैं। नंबर आठ, जहाँ बच्चे पढ़ने जाते हैं उस स्थान को हम विद्यालय कहते हैं। नंबर नौ, जो जूतों की मरम्मत करे उसे हम मोची कहते हैं। जो जूतों की मरम्मत करे उसे हम मोची कहते हैं। तो चलिए एक बार फिर से दोहराते हैं। जो मांस न खाता हो उसे हम शाकाहारी कहते हैं। जहाँ इलाज के लिए जाते हैं उस स्थान को हम अस्पताल कहते हैं। जहाँ बच्चे पढ़ने जाते हैं उस स्थान को हम विद्यालय कहते हैं। जो जूतों की मरम्मत करे उसे हम मोची कहते हैं। हमने सीखा, तो इस पाठ से हमने क्या सीखा? नंबर एक, वाक्यांशों के स्थान पर एक शब्द के प्रयोग से भाषा संक्षिप्त और सटीक बनती है। नंबर दो, इससे भाषा के विस्तार से बचा जा सकता है। इस पाठ से हमने क्या सीखा, एक बार फिर से दोहराते हैं। वाक्यांशों के स्थान पर एक शब्द के प्रयोग से भाषा संक्षिप्त और सटीक बनती है। इससे भाषा के विस्तार से बचा जा सकता है।
जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं वे अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं वे अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे कि अभी आपने पढ़ा था कि उत्तर शब्द दो बार ही आया। एक उत्तर शब्द का अर्थ था एक दिशा और दूसरे उत्तर शब्द का अर्थ था जवाब। तो जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं वे अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। आइए अनेकार्थी शब्दों की सूची पढ़ते हैं। जैसे शब्द अर्थ। नंबर एक, आम, खाने वाला फल और साधारण। नंबर दो, गुरु, अध्यापक, बृहस्पति ग्रह। एक बार फिर से दोहराते हैं। आइए अनेकार्थी शब्दों की सूची पढ़ते हैं। शब्द अर्थ। नंबर एक, आम, खाने वाला फल, और इसका दूसरा अर्थ है साधारण। नंबर दो, गुरु, अध्यापक, बृहस्पति ग्रह। एक गुरु का अर्थ है जो हमें शिक्षा देता है, जैसे कि अध्यापक। एक है बृहस्पति ग्रह। नंबर तीन, पत्र, पत्ता, चिट्ठी। नंबर चार, लाल, एक रंग, पुत्र। नंबर पांच, वार, दिन, प्रहार। एक बार फिर से दोहराते हैं। नंबर तीन, पत्र, पत्ता, और इसका दूसरा अर्थ है चिट्ठी। नंबर चार, लाल, एक रंग, और पुत्र, पुत्र का को हम लाल कहकर पुकारते हैं। नंबर पांच, वार, दिन, प्रहार। नंबर छह, नजर, दृष्टि, भेंट। नंबर सात, सुर, देवता, गाने का स्वर। नंबर आठ, भाग, भाग्य, हिस्सा। एक बार फिर से दोहराते हैं। नंबर छह, नजर, दृष्टि, और इसका दूसरा अर्थ है भेंट। नंबर सात, सुर, देवता, गाने का स्वर। नंबर आठ, भाग, भाग्य, हिस्सा।
अब मैं आपको पाठ बारह शब्द भंडार व्याख्यान एक दोहराई से संबंधित गृह कार्य में प्रदत्त कार्य देना चाहती हूँ। कक्षा तीसरी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ बारह शब्द भंडार, पुस्तक का नाम नई गुलमोहर हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक, दोहराई, प्रदत्त कार्य नंबर एक। गृह कार्य।
प्रश्न नंबर एक, नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए, जैसे क, सर्प, ख, बाघ, ग, शिव, घ, सागर, अण, रात। एक बार फिर से समझाती हूँ मैं आपको। प्रश्न एक, नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। सर्प, बाघ, शिव, सागर, रात। आपको इनके दो दो पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। प्रश्न नंबर दो, दिए गए शब्दों के दो दो अर्थ लिखिए, जैसे क, आम, ख, मान, ग, गुरु, घ, हार, अण, काल। एक बार फिर से दोहराते हैं। प्रश्न नंबर दो, दिए गए शब्दों के दो दो अर्थ लिखिए, जैसे आम, मान, गुरु, हार, काल। आपको इनके दो दो अर्थ लिखने हैं। प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए, जैसे क, जो भारत का रहने वाला हो, उसे हम क्या कहते हैं? ख, जो देखने योग्य हो। ग, जो पढ़ा लिखा न हो। घ, जिसका कोई अंत न हो। अण, जो परिश्रम करता है। एक बार फिर से दोहराते हैं। प्रश्न तीन, नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए, जैसे जो भारत का रहने वाला हो, जो देखने योग्य हो, जो पढ़ा लिखा न हो, जिसका कोई अंत ना हो, जो परिश्रम करता है।
प्रश्न नंबर चार, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखो। जैसे क, मित्र, ख, एक, ग, रोना, घ, अपना, अण, जल्दी। नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखो, जैसे मित्र, एक, रोना, अपना, जल्दी। अंत में मैं केवल यही कहना चाहूंगी, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें। धन्यवाद।